नमस्ते। पवन सिंह के बारे में विजय चौहान ने इतनी बड़ी बात कह दी है कि मतलब हमेशा से जो होता है ना कि विरोधी जब किसी का तारीफ करते हैं ना, तब वास्तविक में मानना चाहिए कि ये नंबर वन है, वरना अपने से तो हर एक कोई जो है वो कहता है कि मैं नंबर वन हूँ, और दो तीन लोग तो बस पकड़ के रखे हैं कि हमारे पिताजी जो हैं वो नंबर वन है। लेकिन नहीं, मैं आप सबको बता दूं कि विजय चौहान कल एक पोस्ट जो है इंस्टाग्राम पे पोस्ट किए हैं और उसको मैं आप लोग को दिखा रहा हूं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ because of my biggest inspiration of Pawan भैया। जी हाँ, मतलब कि उनके जीवन का जो सबसे बड़ा इंस्पिरेशन है वो पवन सिंह है, जिनको देखकर उन्हें लगा कि मैं भी कुछ कर सकता हूँ। यानी कि आप सब समझ सकते हैं कि bhojpuri इंडस्ट्री में कोई अगर मेहनत करता है तो वो है पवन सिंह, और सबसे ज़्यादा मेहनती आदमी पवन सिंह है। ये काम गिनवाने के लिए नहीं करते हैं कि पैंतीस गाने गा दिए, छत्तीस गाने गा दिए, ये एक ही गाते हैं, लेकिन ये दर्शक के दिल पे राज करने के लिए करते हैं। ऊपर में लिखे हैं विजय चौहान जी कि मेरा बचपन का जो सपना है वो पूरा हुआ। आप समझ सकते हैं कि हर एक किसी का बचपन का सपना जो होता है वो होता है पवन सिंह जी। विजय चौहान ये भी लिखे हैं कि मेरा एक और माइलस्टोन जो है वो कंप्लीट हुआ है, मतलब कि पवन सिंह एक माइलस्टोन है जहां तक पहुंचने के लिए लोग मेहनत करते हैं कि पवन सिंह मेरा गाना गाएं। बाकी आप सब जानते हैं कि विजय चौहान जी का ऐसा कोई भी इंडस्ट्री में नहीं है जिसके साथ इन्होंने काम नहीं किया है, कोई ऐसा सिंगर नहीं है जिनको इन्होंने गाना नहीं दिया है। लेकिन इनका माइलस्टोन तब कंप्लीट होता है जब ये पवन सिंह को गाना देते हैं और पवन सिंह इनका गाना गाते हैं। ये कोई और नहीं बल्कि विजय चौहान खुद लिखे हैं। ये इनका पर्सनल कोई राइटर नहीं है, इनका मैनेजर नहीं है जो कि कह रहा है। लोग तो मैनेजर और राइटर को पाल के रखे हुए हैं कहने के लिए कि मुझे दिन भर में पच्चीस बार नंबर वन बोलना, लेकिन ये पवन सिंह का राइटर मैनेजर नहीं है, समझे। ये लोगों का सपना होता है और ये औहदा है पवन सिंह जी का bhojpuri इंडस्ट्री में कि लोग चाहे कुछ भी कह ले, लोग चाहे किसी के साथ भी गाना गा ले या किसी को गाना दे दे, लेकिन उनका माइलस्टोन तब कंप्लीट होता है जब पवन सिंह के साथ वो काम करते हैं और पवन सिंह उनके गाने को गाते हैं, तब उनको लगता है कि नहीं यार मैं अब ब्रांड बन गया हूँ। वरना विजय चौहान के बारे में आप कितने गाने उनका बज चुके हैं, लेकिन फिर भी उनका सपना है पवन सिंह के साथ काम करने का, शिल्पी राज का।
पवन सिंह के साथ जब तक आप काम नहीं किए हैं तो आपका कोई जो है भोजपुरी में महत्व नहीं है। इस चीज़ को मानते हैं विजय चौहान जी। तो इससे विरोधियों को काफ़ी ज़्यादा जल रहा होगा, ये तो मुझे पता ही है, क्योंकि उनके बाप के साथ तो विजय चौहान कई बार काम किए, लेकिन वो ओहदा नहीं दिए जो पवन सिंह को उन्होंने दिए हैं। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को दीजिएगा इजाज़त। Love you, take care, bye bye all.